हाई एवरिवान ये जो सबजिया मैं काट के रखी हूँ आज मैं इसे एक बहुत ही यमी टेस्टी डिलीशियस रेसिपी बनाने जा रहे हूँ और जिसको सारे घरवाले बहुत पसंद करते हैं और ये है सेंटर अफ अट्राक्शन आमबुल और इसी के नाम पे ही इस सबजी क को प्रिशर कुकर में डालके आमबुल भी मैंने उसमें डाल दिया था और नमग हलदी डालके एक सीटी आने तक उसमें पकने के लिए छोड़ दिया था फिर उसको ग्यास को अपने आप ही रिलीश करने के लिए ऐसे रख दिया था अग्छिली यह जो आमबुल है यह कच्छे आम को काटके नमक डालके उसको सुखा के स्टोर करके रखा जाता है जिसे नौर्थ इंडिया में आमचुर बना के रखते हैं हम ओडेसा में इसे आमबुल बना के रखते हैं और ये आमबुल हम, मतलब ऐसे सबजी खटा कुछ भी बनाए तो इसमें हम डाल सकते हैं, मैंने भिंडी भी काटके रखी थी और ये भिंडी को मैंने यहां पर फ्राई कर दिया, अगर मैं उसको प्रेशर कुकर में दे देती ना तो उसका जो स्टिकीन ऐसे बहुत बढ़ ज इसमें ना वेस्टर्न पार्ट ओफ प्रोडिसा में लोग एक करडी डालते हैं, जो इस सबजी को चार चांद लगाता है, वो करडी बैंबो सूट से होता है, करडी बहुत ही यम्मी लगता है, बहुत सारे लोगों को बहुत लोग खाते हैं, और मैंने इसके बाद ना, जो हम लोग बैसन यूज करते हैं, लोग दही भी डालते हैं, मैंने आज ऐसा कुछ नहीं डाला क्यूंकि मेरी जितनी खटाई चाहिए सबजी में, मैंने टमैटर और ये आमबुल डालके ही कर लिया था, उससे जादा खटा पसंद नहीं करते हम लोग, तो ये खटापन उसमे तेल थोड़ा डाल दी मैंने, सरसो, यहां पर पंचपोरन भी बहुत सारे लोग लेते हैं, मैंने यहां पर सरसो दिया, जैसे कि मैं बोलती हूँ ना, हर किसी का खाना बनेने का तरीका अलग-अलग होता है, तो मेरा भी वैसे ही है, मैं कोई बड़ी सेफ नहीं हूँ कि मैं बहुत अच्छा खाना बनाती हूँ, मैं बस घरोई वाला खाना बनाती हूँ, घर की खाना जो होता है, वही जो मुझे पसंद है, और मैं सोचती हूँ कि मैं आप लोगों के शार शेयर कर लूँ, तो यह तड़के के लिए मैंने रेडी कर दिया, तड़का लगाया हाँ, इसमें मैंने थोड़ा सा कश्मीरी लाल मेश टाली, ताकि उसका कलर बहुत सुंदर लगे, यह मेरा यहां पे तड़का लगा दी, और फिर मैंने ढग दिया तुरंत उसको थोड़ी देर के लिए, फिर जिवन निकाला, ओहो, क्या अरोमा था, क्या मस्त लग रहा था, आप तक यू सुमाच.